Hello students, next हम डिस्कस कर लेते हैं एग्जाम्पल नंबर 8। क्या कह रहा है, विच टर्म ऑफ सीक्वेंस आपके सामने गिवन है is the first negative term. जैसे कि आपको वैल्यू दिख रहा है यहाँ पे घटती जा रही है, मतलब डिक्रीजिंग हो रहा है यहाँ पे ऑर्डर। डिक्रीजिंग ऑर्डर में ऐसा कौन सा वैल्यू पहला होगा जो कि आपका नेगेटिव टर्म होगा, ठीक है। Which term of the is first negative term कौन सा होगा। तो पहले तो ये सीक्वेंस आपको दिख रहा है, उसमें मैं ए लिख देता हूँ 25 है एंड डी लिख देता हूँ मैं 24 1 by four minus twenty five, what we get minus three by four. कैसे, 24 1 बाई फोर है, 25 में से इसको हम लेस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 25 तक पहुंचने के लिए 3/4 की कमी है और नेगेटिव थ्री बाई फोर, ठीक है। अब हमारा जो ए एन है वो क्या बोल रहा है, ये जीरो से लेस देन मतलब फर्स्ट टर्म यहाँ पर नेगेटिव। ए एन का मतलब क्या होता है, A plus N minus one, ठीक है। और ए कितना है हमारे पास 25 प्लस एन कितना है पता नहीं, डी कितना है आपके पास, ये रहा माइनस थ्री बाई फोर। अब आ जाओ 25 माइनस थ्री बाई फोर को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो negative three by four N positive three by four N, ठीक है। अब क्या करें, 25 प्लस थ्री बाई फोर को यहीं छोड़ दो और इसको उठा के उधर भेज दो, एलसीएम ले लेते हैं, 100 plus three upon four cancel out, what we get 103 less than 3 by n, 103 by 3, 3 से डिवाइड करो 103 को, 3 3 ज़ा 9, 3 4 ज़ा 12, 1 by 3, 34 1 by 3। यहाँ तक वैल्यू समझ में आ गई? हाँ सर आ गई। अब आपको पता है 34 1 बाई थ्री का तो कोई मतलब नहीं, हमें तो नेचुरल नंबर यूज करना है। उससे जस्ट बड़ी वाली वैल्यू कौन सी है आपके पास, उससे जस्ट बड़ी वाली वैल्यू कौन सी है हमारे पास, 35। तो आपकी जो फर्स्ट नेगेटिव टर्म होगी इस थर्टी फिफ्थ, थर्टी फिफ्थ है। इसने विच टर्म पूछी है ना, वो टर्म है कौन सी ये नहीं पूछा, अगर वो भी पूछ लेता तो आप ए थर्टी फाइव फाइंड कर देना, ठीक है। फिलहाल में ये है आंसर आपका 35। Example 8 completed.